जैसे जैसे इस दुनिया में ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती जा रही है, दुनिया का टेम्परेचर भी बढ़ता जा रहा है। और जैसे जैसे दुनिया का टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है, वैसे वैसे ही मच्छरों की संख्या भी बहुत तेजी से बढ़ती जा रही है। मच्छरों को पनपने के लिए 20 से 35 डिग्री सेल्सियस वाला तापमान सबसे बेस्ट होता है। हालाँकि ठंडी जगहों में मच्छरों की संख्या लगभग न के बराबर होती है, लेकिन जहाँ पर भी थोड़ा सा भी मॉइस्ट एनवायरनमेंट है, खास तौर से अपना भारत, जहाँ पर तापमान औसतन 20 से 30 डिग्री सेल्सियस रहता ही रहता है, यहाँ तो मच्छरों की भरमार है। अब मच्छरों की भरमार तो सही है, लेकिन ये मच्छर पैदा कैसे होते हैं? आखिर ये बात आप कैसे जानोगे कि मच्छर जन्म कैसे लेते हैं, ये मच्छर मरते कैसे हैं, कितने दिन तक ये जीवित रहते हैं? अभी तक तो आपको ये सब बातें शायद पता नहीं होंगी, लेकिन आज मैं आपको ये बात पूरी तरीके से क्लियर कर दूंगा और यकीन मानिए आपको बहुत ज्यादा मजा आएगा। लेकिन शुरू करने से पहले अगर आप मच्छरों से नफरत करते हो तो एक लाइक तो जरूर करो और मच्छरों के लिए भला बुरा कमेंट करना तो बिल्कुल भी मत भूलना। देखिए, सबसे पहले तो एक मच्छर एक ऐसे पानी के स्रोत को ढूंढता है जहां पर वो अपने अंडे दे सके। हालांकि कुछ मच्छर की प्रजातियां ऐसी होती हैं जो पानी के ऊपर तो नहीं, लेकिन पानी के पास ही अपने अंडे को देते हैं। लेकिन मच्छरों की अधिकतम प्रजातियां पानी के अंदर ही अपने अंडे को देते हैं। एक बार मच्छर को पानी का स्रोत मिला, वहां मच्छर अपने अंडे देना शुरू कर देता है। देखिए इस वीडियो में एक मच्छर कितना ज्यादा अंडा दे रही है। एक बार मच्छर अंडे दे देती है, उसके बाद मच्छर के अंडे पानी के अंदर ही चले जाते हैं और अंदर जाते ही लगभग 24 से 72 घंटे के अंदर ही, यानी मात्र 3 दिन के अंदर ही ये अंडे हैच हो जाते हैं। जैसे ही अंडा टूटता है, टूटे हुए अंडे में से मच्छर का larva निकलता है। अब आप ये सोचेंगे कि ये larva क्या होता है, चलिए आपको समझाते हैं कि larva क्या होता है। देखिए, कोई भी कीट अपने जीवन के पहले चरण में जब आता है तो पहले तो वो अंडा बनता है, फिर उसके बाद वो एक इल्ली जैसा कीट बन जाता है। इस स्टेज को इल्ली भी कहते हैं। ये कीट ऐसा होता है जिसके चारों ओर एक खोल सा बन जाता है जो बहुत ही मुलायम सा सॉफ्ट सा होता है। इसी के अंदर वो कीट रहता है और पोषण पाता है। इस खोल के अंदर ही वो पोषण पाकर फलता फूलता है। लेकिन मच्छरों के केस में ऐसा होता है कि जब ये larva बन जाते हैं तो क्योंकि ये पानी के अंदर रहते हैं इसलिए पानी में तैर सकते हैं, और मच्छर तो इवॉल्व ही ऐसे हुए हैं कि उनका larva पानी में तैर सके, इसीलिए मच्छर अपने अंडे को पानी में देते हैं। और 3 दिन बाद जब मच्छरों का अंडा टूटता है तो उसमें से एक मच्छर का larva निकलता है। अब मच्छर अपने larva के स्टेज में 4 से 14 दिन तक रहता है, जहां उसे एक सॉफ्ट से खोल के अंदर भरपूर पोषण मिलता है और उसका शरीर का निर्माण होता है। उसके बाद 4 से 14 दिन के बाद जब मच्छर अपने larva के स्टेज को पार कर लेता है, वैसे ही मच्छर के चारों ओर का खोल बहुत ही कठोर हो जाता है और मच्छर पहुंच जाता है pupa के स्टेज में, जहां पर उसके पंख वगैरह ये सब डेवलप होने लगते हैं। कभी-कभी तो pupa के स्टेज में pupa की खोल पारदर्शी भी हो जाती है और मच्छर इस pupa वाले स्टेज में दो से तीन दिन तक रहता है। जैसे ही समय बीतता है, अचानक से इस pupa का खोल टूटने लगता है और सामने आता है एक ऐसा कीड़ा जिससे हम लोग सबसे ज्यादा नफरत करते हैं। अब उसका पंख भी डेवलप हो गया रहता है। उसकी बड़ी सी सुई जैसी एक नाक होती है जहां से वो खून चूसता है। अब मच्छर अपने एडल्ट स्टेज में आ चुका है। अब अगर यह मच्छर एक फीमेल होगी तो हम लोगों का खून चूसेगी और अंडा देगी और 30 दिन के अंदर ही मर जाएगी। वही अगर ये मच्छर मेल होगा तो ये मात्र और मात्र 10 दिन तक जिएगा और पेड़ पौधों और फूलों के नेक्टर लेकर जीवित रहेगा। ये हमारा खून नहीं चूसता है, इसलिए कभी भी कंफ्यूज मत होना कि एक मेल मच्छर हम लोगों का खून भी चूसता है। केवल और केवल फीमेल मच्छर ही पोषण के लिए मनुष्यों का खून चूसती है और अंडे देती है। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा है मुझे नीचे कमेंट करके बताइए। अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए और मच्छरों को गाली लिखना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा।